What is up my techie dudes. तो गाइस, इस दुनिया में दो टाइप के लोग रहते हैं। पहले वाले जो RGB को देखते ही बोलते हैं यार तुझे दिवाली में लाइट का जरूरत ही नहीं है, और दूसरे वाले जिसके पास ऑलरेडी बहुत सारे RGB रहते हुए भी बोलते हैं कि यार कुछ तो कमी है। तो दूसरे वाले में हम भी आते हैं। बट RGB लगाने के लिए सबसे ज़्यादा हमें एक ही चीज़ की दिक्कत आती है, जो कि है बजट। बट गाइज, आज मैं आपके लिए सबसे सस्ते में RGB नहीं A R G B fans का रिव्यू लेके आया हूँ। So without any delay let's get started. तो वीडियो शुरू करने से पहले मुझे एक चीज़ बताना है कि ये RGB fan मेरा नहीं है, ये मेरा दोस्त प्रत्यूष का है। So thank you so much Pratyush for sponsoring this video. यहाँ पर हमें बॉक्स कुछ मैट फिनिशिंग के साथ देखने को मिल जाएगा और इसके साइड में देखेंगे तो कुछ डिटेल्स दिया गया है एंड इसके बैक साइड पर भी ओ मेड इन चाइना। और इस प्राइस में क्या ही एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और अगर अभी इन बॉक्स कंटेंट देखा जाए तो सबसे पहले हमें ये कंट्रोल हब का बॉक्स देखने को मिल जाएगा और इसके अंदर ये कंट्रोल हब मिल जाएगा जिसमें six A R G B fans का पिन दिया गया है। एट लास्ट बॉक्स में तीन one twenty M M full A R G B fans भी मिल जाता है। तो फैन का क्वालिटी कुछ डिसेंट सा देखने को मिल जाएगा, ना बहुत ज़्यादा अच्छा ना बहुत ज़्यादा ख़राब। पर इस प्राइस पॉइंट में देखा जाए तो कंपनी ने बहुत ही अच्छा क्वालिटी का प्रोडक्ट बनाया है। तो बचे हुए बॉक्स को हम बाकी यूट्यूबर्स की तरह फेंक नहीं देंगे क्योंकि यार ये दोस्त को रिटर्न करना है। और यहाँ पर फैन से दो वायर निकलेंगे, पहला वाला वायर फैंस को कंट्रोल करने के लिए और दूसरा वाला वायर RGB को कंट्रोल करने के लिए। और उसके बाद बॉक्स में हमें एक रिमोट, ट्वेल्व स्क्रूज और चौबीस एंटी वाइब्रेशन पैड्स देखने को मिल जाते हैं जिसको हमें ऐसे फिक्स करना है। अगर कनेक्शन का बात करें तो यहाँ पर मैं जिस तरीके से इस पिन को कनेक्ट कर रहा हूँ उसी तरीके से आपको भी कनेक्ट करना है।
और ये रहा हमारा मदरबोर्ड टू कंट्रोलर कनेक्टर। अगर मैं प्रीफर करूँगा तो इसको यूज करने का कोई भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि कंट्रोलर में ऑलरेडी बहुत सारे इफेक्ट दे रखा है। तो चलिए चलते हैं अभी इस RGB fan को कैबिनेट में असेंबल करते हैं। तो यहाँ पर डेमो के लिए मैंने यहाँ पर दो फैंस को डबल साइडेड टेप से ज्वाइन कर दिया हूँ। Then यहाँ पर कंट्रोलर हब के साथ सारे एलईडीज़ के पिन और सारे फैंस के पिन को भी कनेक्ट कर देना है। और सबसे लास्ट में इसका पावर सप्लाई के लिए हमें मॉलेक्स केबल को कनेक्ट करना है। अगर आप चाहते हैं तो केबल मैनेजमेंट के लिए जिप टाई को भी यूज कर सकते हैं। मैं यहाँ पर इसको नहीं करूँगा क्योंकि ये दोस्त को रिटर्न करना है। अगर यहाँ पर रिमोट का डिटेल्स का बात करें तो इसमें क्यू वन से लेकर क्यू फाइव तक सारे प्रीसेट्स हैं और यहाँ पर रिमोट से ही फैन और एलईडी का स्पीड को भी कंट्रोल कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं कुछ RGB इफेक्ट्स दिखाऊंगा। सारे के सारे इफेक्ट्स तो कवर कर नहीं सकते क्योंकि वीडियो का लेंथ बहुत लंबा हो जाएगा, फिर भी मैं कोशिश करूंगा ज़्यादा से ज़्यादा इफेक्ट कवर हो जाए।
पसंद आई होगी और आप लोग इस वीडियो में इतना प्यार दिखाओगे कि जिसकी वजह से मैं ये A R G B fan खरीद सकूँ।
कोई तरीका है भीख मांगने का?
तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Stay creative, stay techie.